हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी? I hope आप अच्छे होंगे। मैं हूं सीमा और आज हम बनाएंगे आलू पालक का बहुत ही हेल्दी नाश्ता। तीन फ्लेवर दिया है और एक चम्मच तेल में बनाया है। वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा। तो चलिए बनाते हैं न्यू रेसिपी। बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ली है एक कटोरी सूजी और उसको मैं डाल दूँगी एक बड़े बर्तन में। और एक कटोरी लिया है मैंने फेंटा हुआ दही। तो ये दही हमारा खट्टा नहीं होना चाहिए, इसको हम सूजी के अंदर डाल देंगे। तो ये फेंटा हुआ दही है। सूजी को दही के अंदर अच्छे से मिक्स कर देंगे। सूजी और दही अच्छे से मिक्स ना हो जाए तब तक हम इसे अच्छे से चलाते रहेंगे। तो मैंने यहाँ पे लिया है पालक और इस पालक को मैंने अच्छे से साफ करके और साफ पानी से दो तीन बार धो लिया है। तो ये पालक मेरा सौ ग्राम है। अब इसको डालूंगी मैं मिक्सर जार के अंदर और इस पालक के अंदर हम डालेंगे दो से तीन हरी मिर्च और दो से तीन टुकड़े अदरक के। अब इसके अंदर हम थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट बनने के बाद अभी हम इसको ऐड करेंगे सूजी वाले बैटर के अंदर और यहाँ पे ऐड करेंगे हम आधा छोटा चम्मच नमक। यहाँ पर आपके टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी। इस बैटर को हम इडली के घोल जैसा गाढ़ा रखेंगे, तो यहाँ पे हमें इसे पतला घोल नहीं बनाना है। तो इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे रखेंगे यहाँ पे 10 से 15 मिनट रेस्ट पर। अब करेंगे हम आगे की तैयारी। यहाँ पे लिए मैंने एक कढ़ाई और इसके अंदर ऐड कर दूंगी मैं एक छोटा चम्मच ऑयल और ऑयल को गर्म होने के बाद मैं डालूंगी यहाँ पर आधी छोटी चम्मच राई और आधी छोटी चम्मच जीरा और इन दोनों को अच्छे से चटकने देंगे। और यहाँ पे मैंने लिया है एक छोटा प्याज बारीक कटा हुआ और एक गाजर को कद्दूकस कर लिया है और उसको भी मैं प्याज के अंदर ऐड कर दूंगी और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इन दोनों को अच्छे से पकने के बाद हम इनके अंदर ऐड करेंगे कुछ मसाले। तो यहाँ पे मैंने ऐड किया है आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च, आधे छोटी चम्मच हल्दी और आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर और स्वाद अनुसार नमक और इन सबको भी अच्छे से पकने देंगे। तो यहाँ पे इन्हें कुछ सेकंड अच्छे से पकने के बाद अब हम ऐड करेंगे यहाँ पे आलू। तो यहाँ पे मैंने दो उबले हुए आलू लिए हैं और डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आलू को हमें अच्छे से मिक्स करना है ताकि इसके अंदर बड़े-बड़े टुकड़े ना रहें। यहाँ पे आप चाहो तो आलू को ग्रेट करके भी ले सकते हो। तो इस तरह से हमें आलू का मसाला तैयार करना है। यहाँ पर अगर आपके पास गाजर नहीं हो तो सिर्फ आलू का मसाला भी बना सकते हो। तो ये मसाला हमारा बनके तैयार हो चुका है। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे हरा धनिया और अच्छे से मिक्स कर देंगे।
इसको निकालेंगे हम एक प्लेट के अंदर और ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे हमारा आलू मसाला ठंडा हो चुका है। अब हाथों में अच्छे से ऑयल लगा लीजिए और एक मुट्ठी आलू का मसाला हाथ में लेकर इस तरह का रोल हमें बनाना है। तो यहाँ पे हमारे इस पेस्ट को भी पंद्रह मिनट हो चुके हैं और ये अच्छे से फूल के रेडी हो चुका है। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे एक पैकेट इनो का। यहाँ पे आप बेकिंग सोडा का भी यूज़ कर सकते हो। इनो डालते ही इस पेस्ट के अंदर झाग उठने लगा है, तो इसे फटाफट से हम मिक्स कर लेंगे और हल्के हाथों से हमें इसे मिलाना है। यहाँ पे अगर आपका बैटर गाढ़ा हो तो थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हो और अच्छे से मिक्स करके इस तरह का हमें बैटर तैयार करना है। के लिए तीन ग्लास और इनको अच्छे से ऑयल लगा के ग्रीस कर लिया है। तो यहाँ पे मैं एक गिलास के अंदर दो से तीन चम्मच सूजी के बैटर को डालूँगी और हमने जो आलू का रोल बनाया है वो इसके अंदर डाल दूँगी और ऊपर से डाल दूँगी सूजी के बैटर को। यहाँ पे आप भी इसी तरह से गिलास भरिएगा, तो पूरा नहीं भरना है हम इसे। तो यहाँ पे मैं दूसरी गिलास भी इसी तरह से तैयार कर लूँगी। तो यहाँ पे हमारे तीनों गिलास बन के रेडी हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही इजी रेसिपी है। अब लेंगी मैं ओवन। तो यहाँ पे मैंने एक से दो गिलास ओवन के अंदर पानी ऐड कर दिया है। एक एक करके इन तीनों गिलास को अंदर रख दूँगी और ढक के दस मिनट तक अच्छे से पका लूँगी। यहाँ पे इनको दस मिनट हो चुके हैं, तो आप देख सकते हैं कि ये सूजी फूल कर ऊपर आ गई है और ये अच्छे से पक चुके हैं। अब मैं बाहर निकाल कर इन्हें ठंडा होने के लिए रख दूँगी। और यहाँ पे ये ठंडे होने के बाद बहुत ही आसानी से ग्लास के अंदर से बाहर निकल आते हैं। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से मेरे ये suji का नाश्ता बनके तैयार हुआ है, बनके तैयार हो चुके हैं। अब मैं इनके दूंगी थोड़ा सा अलग फ्लेवर। तो यहाँ पे मैंने नारियल का बुरादा लिया है और इसके ऊपर इस रोल को रख के अच्छे से लपेट लूँगी। पे हमारा नारियल का फ्लेवर बनके तैयार हो जाएगा। अब मैं इसे अच्छे से कट कर लूँगी। यहाँ पे हमें ज़्यादा बड़ा नहीं, सिर्फ एक एक इंच का ही कट लगाना है और इस तरह से मैं इन सभी को कट कर लूँगी। देखिएगा कितना अच्छा बना है हमारे पालक और आलू का नाश्ता। दिखने में तो अच्छा लग ही रहा है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी है ये। इसे और भी चटपटा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है तवा और उसके अंदर ऐड करूँगी मैं थोड़ा सा पानी और उसमें डाल दूँगी मैं दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच चाट मसाला और इन्हें अच्छे से हिलाने के बाद मैं इस रोल को इस तवे के ऊपर रख दूँगी और इस मसाले को अच्छे से लपेट लूँगी। इस रोल को भी हम उसी तरह से कट कर लेंगे। चटपटा मसाले वाला रोल भी बनके तैयार हो चुका है। तो आप देखिएगा ये आलू पालक की रेसिपी बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी है और ये एक न्यू रेसिपी है। की तरह आपको रेसिपी पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching.